Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ Ruchika और स्वागत है आपका Ruchika's makeover में। कैसे आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे, आप लोग सब स्वस्थ रहें, मस्त रहें, इसी कामना के साथ आज मैं लाई हूँ आप लोगों के लिए एक नया अपना वीडियो। अपने आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ऑल अबाउट फाउंडेशंस के बारे में। मेरे इस वीडियो से आपको फाउंडेशंस की सारी जानकारी जो है वो मिल जाएगी। तो चलिए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। तो मेरे इस वीडियो से आप लोगों को ये भी जानकारी हो जाएगी कि foundation जो है हमें अपने किस टोन के लिए लेना है और कौन सा foundation जो है वो हमारे स्किन के ऊपर जाएगा और foundation लेते वक्त हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो जो foundation है हमारा, ये एक प्रकार का मेकअप कवर होता है जो हमारे स्किन को इवन टोन कर देता है और इसे चेहरे में बदलाव आता है, चेहरा जो है ग्लोइंग दिखने लगता है, इसके दाग धब्बे झुर्रियाँ जो है सब छिप जाते हैं और एक आकर्षण ग्लो जो है वो आपके फेस पे दिखाई देने लगता है। तो foundation जो है बेसिकली एक कवरेज मेकअप है और इससे जो आप अपने चेहरे पर एक कवर बनाते हैं जिससे कि वो आपके चेहरे की खामियों को जो है छुपा लेता है। तो ये बेसिकली हमारा foundation होता है। अब है कि हम foundation लेते समय अंडरटोन का कैसे ध्यान रखें कि हम अपने लिए अच्छा सा जो अंडरटोन है वो ले पहचान पाएँ और अपने लिए अच्छा foundation जो है वो ले पाएँ। तो अंडरटोन क्या होता है हम ये समझ लेते हैं पहले, क्योंकि foundation लेने में अंडरटोन का जो है बहुत ज़्यादा अहम रोल है। तो foundation लेने से पहले आपको अपनी अंडरटोन चेक करनी होगी। तो जो हमारे अंडरटोन होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, कूल, वार्म और न्यूट्रल। अब आप इन तीनों में फ़र्क कैसे करेंगे, आपको कैसे पता चलेगा कि हमारा जो टोन है वो कूल है या वार्म है। तो इसके लिए यहाँ मैं आपको सजेशन दे देती हूँ कि जो कूल अंडरटोन होते हैं वो पिंक या रेडिश कलर के होते हैं। आपके स्किन का जो टाइप है वो कूल तभी होगा जब आपके चेहरे पे जो ग्लो है वो पिंक सा होगा या रेड होगा। तो ये आपका अंडरटोन है, इससे आप पहचान ले सकते हो। या आप अपने पाम पे भी देख सकते हो कि आपका जो टोन है वो कूल है या वार्म है। तो अगर आपका की जो नसें हैं वो हल्के ब्लू कलर की हैं या ग्रीन कलर की हैं तो जो आपका अंडरटोन है वो कूल होगा। इसके बाद आ जाते हैं हम वार्म अंडरटोन पे। हम बेसिकली इंडिया में रहते हैं और यहाँ पर ज़्यादातर जो लोग हैं 90% लोग जो हैं वो वार्म अंडरटोन के होते हैं, क्योंकि उनका चेहरा वीटिश होता है और बहुत ही कम लोग हैं जिनके चेहरे पर लालिमा या पिंक ग्लो आपको दिखाई देगा। तो बेसिकली ये वार्म अंडरटोन के स्किन टाइप होते हैं।
और ज़्यादातर जो वीटिश कॉम्प्लेक्स होता है वो भी डार्क अंडरटोन पे ही जाता है। तो ज़्यादातर जो हमारे अंडरटोन है वो वार्म ही है। इनमें पिंकिश और रेडिश जैसा कोई भी जो सिम्टम है, लक्षण जो है वो आपको दिखाई नहीं देगा। उसके बाद आ जाते हैं हमारे न्यूट्रल अंडरटोन। तो ये जो अंडरटोन है हमारे, ना तो ये रेडिश होते हैं, ना ये पिंकिश होते हैं और ना ही ये डार्क कलर के अंडरटोन होते हैं। ये न्यूट्रल होते हैं और इन पर जो है सभी तरीके के foundation जो है वो चल जाते हैं। तो ये तीन तरह के बेसिक जो स्किन अंडरटोन थे वो मैंने आपको समझा दिए हैं। तो चलिए अब हम आगे चलते हैं। अब इसके बाद हम ये समझ लेते हैं कि फाउंडेशंस जो हैं वो कितने प्रकार के होते हैं। तो foundation जो हैं वो लगभग चार प्रकार के होते हैं। सबसे पहले लिक्विड foundation है, ये सभी स्किन टाइप्स पर जो है आपको चल जाएगा। सभी टाइप के स्किन टाइप्स के लिए लिक्विड foundation जो है वो उससे मेकअप करना इजी रहता है। उसके बाद आ जाता है हमारा क्रीम foundation, ये ड्राई स्किन टाइप्स के लिए जाता है। अगर किसी की बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है तो आप उसे क्रीम foundation अप्लाई करने के लिए दे सकते हैं। उसके बाद आ जाता है हमारा पाउडर foundation. ये नॉर जो पैनकेक वाले foundation होते हैं वो पाउडर foundation होते हैं और ये normal to dry oily skin पर जो है वो जा सकते हैं। उसके बाद आ जाते हैं हमारे मूस foundation. ये सिर्फ ऑयली स्किन टाइप पे जाते हैं। तो ये मैंने चार प्रकार के आपको जो है foundation समझा दिए हैं। इसके बाद हम चलेंगे कि कौन सा foundation जो है आजकल चल रहा है, आपको कौन से स्किन टोन के लिए लेना है। यहाँ मैं बड़े-बड़े ब्रांड्स की बात कर रही हूँ। तो हम लगभग जो भी आजकल चल रहे हैं foundation, उनसे जो हम मेकअप करते हैं उनके लिए हम कौन से शेड लें। यहाँ मैं कुछ बेसिक foundation के जो ब्रांड हैं उनके बारे में अब बता रही हूँ। तो चलते हैं अब अपने स्किन टोन की तरफ कि हम क्या फाउंडेशंस लें। तो गाइज़ अगर आप फेयर स्किन टोन के हैं और अगर आप लोग अपने लिए foundation लेना चाहते हैं मैक का, तो आप एन सी फिफ्टीन और एन सी ट्वेंटी जो है वो ले सकते हो। मेबलिन में आप एक सौ पंद्रह आइवरी शेड के लिए जा सकते हो। क्रायोलान के लिए डी फोर मतलब डर्मा में डी फोर गर्मियों के लिए, और थर्टी एट नंबर सुपड़ा में आप ले सकते हो।
और एल ए गर्ल का जो है वो फेयर शेड आप ले सकते हो। तो ये फेयर स्किन टोन वालों के लिए है। इसमें सारे foundation आ गए और यही आजकल ट्रेंड में है जो कि ज़्यादा चल रहे हैं। आ जाते हैं हम मीडियम स्किन टोन की तरफ़। अगर आप इंडियन स्किन टोन लिए वीटिश कलर के हैं तो आप लोग मैक के में एन नाइन्टी ट्वेंटी फाइव और एन थर्टी के लिए जा सकते हैं। मेबलिन में दो सौ बीस नंबर और एन बेच के लिए जा सकते हैं। तीन सौ दस सन बेच के लिए भी आप जा सकते हैं। अगर आप हुड्डा ब्यूटी ले रहे हैं तो आप तीन सौ दस जी जा सकते हैं। अगर आप क्रायोलान ले रहे हैं तो डर्मा का डी फोर एंड हाफ़ ले सकते हैं और एफ़ एस में आप ट्वेंटी एट सुपड़ा नंबर ले सकते हैं। अगर आप डार्क स्किन टोन के हैं तो आप मैक में एन सी फोर्टी टू ले सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा डीप डार्क कलर है। मेबलिन का 330 टॉफ़ी कलर जो है वो आप ले सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा डस्की से भी जो थोड़ा गहरा कलर होता है उसके लिए है। क्रायोलान के लिए आप डी फाइव और डी थ्री डर्मा ले सकते हैं। और अगर आप सुपरा का कलर ले रहे हैं तो आप एफ़ एस ट्वेंटी सेवन जो है वो ले सकते ले सकते हैं। तो ये जो है ये सब मैंने आपको मेन मेन जो है foundation के शेड नंबर यहाँ मेंशन कर दिए हैं। अब आ जाते हैं हम लोग foundation लगाने के सही तरीके की तरफ़। तो आपको foundation जो है वो कैसे अप्लाई करना है? सबसे पहले तो जो है आपको बिल्कुल भी अनप्रोफेशनल नहीं बनना, हाथ से बिल्कुल भी आपको foundation का इस्तेमाल नहीं करना है। इसके लिए या तो आप कोई ब्रश ले लीजिए और ब्यूटी ब्लेंडर तो आजकल सस्ते और अच्छे बहुत बहुत सारे मार्केट में हैं, उनमें से आप लोग कोई ले लीजिए। तो foundation लगाने के लिए सबसे पहले तो आपको चेहरा जो है बिल्कुल क्लीन करना है, धो लीजिए या क्लींजिंग मिल्क से साफ़ कर लीजिए। उसके बाद सबसे पहले आप चेहरे को अच्छे तरीके से सीटीएम कर लेंगे। सीटीएम मतलब क्लिनजिंग, टोनिंग और मॉइस्चराइजिंग। इसका जो वीडियो है वो मैं जल्दी ही अपने चैनल पर अपलोड कर लूँगी, आप लोग देख लीजिएगा। इसके बाद आपको चेहरे पे प्राइमर बेस लगाना है। यहाँ पर मैं एक बात और बता दूँ कि प्राइमर बेस और पोर इरेजर में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। तो आप अगर आपको पोर्स की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप पोर इरेजर लेंगे, नहीं तो आप लोग प्राइमर लेंगे और उससे आप अपने चेहरे पे अप्लाई करेंगे। उसके बाद अगर आपके इन इवन टोन है, रेड आपके पिंपल्स के निशान है, दाग धब्बे हैं, तो आप लोग कलर करेक्टर का इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि अगर आपके बहुत ज़्यादा डार्क पेचेस हैं और ब्लैक कलर के, तो आप लोग ऑरेंज करेक्टर के लिए जाएं। अगर आपके पिंपल्स के दाग हैं तो आप लोग ग्रीन करेक्टर के लिए जाएं। अनइवन टोन के लिए आप अपने चेहरे के हिसाब से कलर करेक्टर लगाएंगे और फिर उसे अच्छे से आप फैला लेंगे। उसके बाद आपको foundation लेना है। आप कोई भी foundation लें, लिक्विड, क्रीम, पाउडर या मूस, कोई भी लें, उसको आपको डॉट डॉट करके चेहरे पे पहले अप्लाई करना है। फिर एक ब्यूटी ब्लेंडर लेना है आपको, या foundation के जो ब्रशेज़ आते हैं उनसे आपको डैप डैप करके जो है वो सारे चेहरे पर इवनली foundation को फैलाना है। ब्यूटी ब्लेंडर जब भी लगाएं आप, उसे अच्छे से पानी में स्क्वीज़ करके ही आपको चेहरे पर ब्यूटी ब्लेंडर से जो है वो foundation फैलानी है। इससे एक फ़ायदा ये भी होता है कि जो आपका मेकअप है वो वाटरप्रूफ हो जाता है। इसके बाद लास्ट में जब आपको लगे कि आपका जो foundation है वो अच्छे से ब्लेंड हो गया है तो आप कॉम्पैक्ट पाउडर से या लूज पाउडर से foundation को सेट कर लें। इस तरह से जो है foundation का सारा टॉपिक था वो आज हमने क्लियर कर लिया है। आप लोग चाहें तो इसे नोट डाउन भी कर सकते हैं। और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, बेल आइकन ज़रूर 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 प्रेस करिए ताकि आने वाले videos के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको। और आप लोग मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, उसका जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी। मेरे वीडियो देखने के लिए thank you so much, bye everyone.